हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले एक ऐसे स्टॉक के बारे में जिससे रिलेटेड मैंने कभी भी इंडिविजुअल वीडियो नहीं बनाया है। सो इस वीडियो में हम लोग ज़रूर इस कंपनी के बारे में जानेंगे। मैं वापस बताना चाहूँगा दोस्तों, मैं आपके लिए अलग-अलग कंपनीज़ के शेयर लेके आता हूँ। बहुत सारे लोग एक गलत फहमी में रहते हैं, उनको लगता है कि इस कंपनी को मैं रिकमेंड कर रहा हूँ। ऐसा बिल्कुल भी नहीं, मैं आपको पैटर्न सिखा रहा हूँ कि कोई भी कंपनी अगर मैं आपके सामने रखता हूँ तो कौन सी कौन सी चीज़ें आप लोगों ने चेक करनी चाहिए। सो ये आपका पैटर्न होना चाहिए। सो मैं सिखाने का काम करता हूँ, कोई भी टिप्स भी मैं प्रोवाइड नहीं करता हूँ आप लोगों को। एंड अगर कोई शेयर रहता ही है तो मैं बीच में बोल देता हूँ येस ये शेयर के लिए आप जा सकते हो, ये आईपीओ के लिए आप जा सकते हो। सो वापस कहना चाहूँगा कि कम कंपनी को सिर्फ देख के अगर आप लोग इन्वेस्ट कर सकते हो यहाँ पे तो बहुत बड़ी मुश्किल में आ सकते हो। सो एग्जैक्टली मैं चीज़ें क्या बोलता हूँ उसको ध्यान से सुन लेना, उसके बाद आप लोग चाहो तो अपना डिसीजन ले सकते हो। तो चलिए दोस्तों फटाफट इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले जरूर कहना चाहूँगा अगर SMKC चैनल में फर्स्ट टाइम विजिट किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना। सो ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो आप लोगों को देखने के लिए मिल जाएंगे। उसी के साथ साथ Stock Market Classes इस चैनल को भी जरूर फॉलो कर लेना, क्योंकि आज एक ज़बरदस्त पावरफुल वीडियो आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिला है। ये स्ट्रैटेजी आपको समझ में आएगी तो आपको भी कभी भी स्टॉक मार्केट में लॉस नहीं होगा। लिंक ऊपर आई बटन पे आप लोगों को यहाँ पे देखने के लिए इस वीडियो की मिल जाएगी। एंड उसी के साथ साथ दोस्तों एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा। दोस्तों बहुत सारे SMKC नाम के फेक चैनल्स यहाँ पे क्रिएट हो रहे हैं, बहुत सारे टेलीग्राम्स के ऊपर भी मेरे नाम के ऊपर चैनल्स यहाँ पे क्रिएट हो रहे हैं, बहुत सारे लोग आपसे पैसे भी मांग रहे हैं। सो मैं ज़रूर सोच रहा हूँ कि ऐसे लोगों के अगेंस्ट लीगल कोई एक्शन ले लूँ, क्योंकि फंसाने का वो काम कर रहे हैं मेरा नाम यूज़ करके। तो आप लोग समझ सकते हो मैंने आपसे कभी भी ऐसा पैसा मांगा नहीं है। बहुत सारे लोग मेरे नाम का इस्तेमाल करके आपको, मतलब आप सभी लोगों को पता है ब्रोकर्स यहाँ पे रिकमेंड कर रहे हैं। सो ये इलीगल चीज़ है, तो डेफिनेटली मैं यहाँ पे एक्शन लेने की कोशिश करने वाला हूँ ऐसे लोगों के अगेंस्ट जो कि ऐसे गरीब रिटेल निवेशक होते हैं उनको फंसाने की कोशिश यहाँ पे कर रहे हैं। सो यही कहना चाहूँगा ऐसे लोगों के चक्कर में बिल्कुल मत पड़ना, जो कि आप लोगों को पता है मैंने आज तक कभी भी टेलीग्राम चैनल ओपन नहीं किया है। अगर करूँगा तो मैं ज़रूर आप लोगों को यहाँ पे बता दूंगा। सो ज़रूर ऐसे लोगों से सावधान रहना, क्योंकि आप सभी लोगों को पता है ये लोग आपसे पैसे लूटने की कोशिश यहाँ पे करते हैं। बाकी प्रोसेस वो मेरे पे छोड़ दीजिए, वो मैं ज़रूर यहाँ पे कोई ना कोई एक्शन लेने वाला हूँ। सो आपका काम सिर्फ इतना है कि ऐसे लोगों से आप लोगों ने दूर रहना है। टेलीग्राम में अगर मेरे नाम से कोई चैनल रहेगा तो आप चाहो तो बिंदास रिपोर्ट कर सकते हो, क्योंकि मैंने कोई ऐसा चैनल अभी तक क्रिएट नहीं किया है। सो अभी हम लोग इस वीडियो के ऊपर आ जाते हैं। सो दोस्तों सबसे पहले आप लोगों को पता है कि ये कंपनी के बारे में, जैसे मैंने कहा कि ये छोटी कंपनी पर बड़े-बड़े कंपनी के नाक में दम यहाँ पे करके रखा है। सो ये कंपनी है स्मॉल कैप की। सबसे पहले मार्केट कैप देख लेना, मतलब बहुत ही छोटी कंपनी है, मतलब 1300 करोड़ का स्मॉल कैप है। बट सबसे शॉकिंग बात यह है कि फिर भी ये मतलब इतनी छोटी कंपनी पांच बार इस कंपनी ने बोनस भी दिया है। मैं वापस कहना चाहूँगा कि ये आप लोगों को मैं कोई मोटिवेट नहीं कर रहा हूँ कि मंडे को बाज़ार उ-, स्टार्ट हो जाएगा आप लोग खरीदो। आप पैटर्न समझो, मैं हमेशा आप लोगों को बताता हूँ कि ये चीज़ें देखने की एक कला होती है जो आप लोगों में होनी चाहिए। एंड मैं हमेशा मेरा पैटर्न सेम रख-, रखता हूँ तो आप लोगों को भी आसानी हो जाएगी। सो सबसे पहले आप लोगों को बताना चाहूँगा ये फार्मा की कंपनी है, राइट। कभी भी मैंने इससे रिलेटेड वीडियो नहीं बनाए। यूजुअली मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसके प्रोडक्ट्स 50% लोग जो व्यूवर्स है वो कभी ना कभी डायरेक्टली या इनडायरेक्टली यूज़ किए होंगे। इनफैक्ट मैं आप लोगों को ये भी कहना चाहूँगा कि ये जो प्रोडक्ट आप लोग यूज़ करते हो इस कंपनी के अलग अलग प्रोडक्ट है, बट एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट इस कंपनी का बहुत ज़्यादा फेमस है। एंड एटलीस्ट अगर आप लोग यंग हो जो बहुत ही ज़्यादा, तो आप लोगों ने बहुत ही कम, बट जो लोग नाइन्टीज़ के हैं, हम लोग बोलते हैं ना नाइन्टीज़ के ज़माने के जो लोग हैं, उन्होंने इस प्रोडक्ट के बारे में सुना होगा, उन्होंने इस प्रोडक्ट को शायद से यूज़ भी किया होगा। सो उसके ऊपर हम लोग बाद में आएंगे, बट सबसे पहले ये फंडामेंटली चीज़ें देख लेते हैं। इंडस्ट्री का पी थर्टी फाइव चल रहा है, इस कंपनी का पी फोर्टी टू है। डिविडेंड यील्ड भी आप देख सकते हैं पॉइंट सिक्स सेवन परसेंट देखने को मिल रहा है। Quarterly result pharma company and recently अगर रिजल्ट पॉजिटिव ना हो तो वो कौन सी फार्मा कंपनी है, राइट? मतलब ऐसी फा-, फार्मा कंपनी तो डिजर्व ही नहीं करती, ऐसा मुझे लगता है। हर एक फार्मा कंपनी जो कितने भी बड़े लॉस में हो, इस कोविड के पीरियड में उन्होंने अच्छे खासे रिटर्न कमाए हैं। सो कंपनी देख सकते हैं प्रॉफिट ज़्यादा नहीं, छः साढ़े छः करोड़ के आसपास ही है। छोटी कंपनी, इसलिए मैंने कहा कि ये सबसे बड़ी वार्निंग है। मैं आप लोग क्लियर कट यहाँ पे लिख के बताना चाहूँगा, क्योंकि आधे लोगों को जल्दबाजी होती है, वो फटाफट नाम देखते हैं, निवेश कर लेते हैं एंड बाद में अटकने के बाद पूरा वीडियो देख के उनको बाद में समझ में आता है कि उनसे गलती हुई है। सो कंपनी कोई छोटी मोटी ज़रूर होते हुए अगर हम लोग बात करें, दस साल का कंपनी को बैकग्राउंड है, मतलब उससे भी ये बड़ी कंपनी है। एंड यहाँ पे अगर आप रिटर्न्स देखोगे तो वो भी यहाँ पे शानदार ज़रूर देखने को मिल रहा है। मतलब दस साल में भी कंपनी साढ़े चार सौ, पाँच सौ परसेंट के रिटर्न्स यहाँ पे दिए हैं। कंपनी के बारे में अगर हम लोग बात करें मतलब शेयर होल्डिंग पैटर्न की, तो प्रमोटर के पास मैक्सिमम शेयर है, कोई भी शेयर गिरवी नहीं है। म्यूचुअल फंड पाँच परसेंट की होल्डिंग है, सवा पाँच परसेंट की होल्डिंग है। फॉरेन निवेशक लगभग साढ़े तीन परसेंट की होल्डिंग है। प्रमोटर विथ हाईएस्ट होल्डिंग साढ़े अठारह परसेंट की होल्डिंग है। हाईएस्ट पब्लिक शेयर होल्डिंग लगभग तीन परसेंट आप लोग रफली पकड़ सकते हैं। एंड इंडिविजुअल इन्वेस्टर, मतलब इसमें रिटेल इन्वेस्टर बहुत ज़्यादा हम लोग को अट्रैक्टिव होते हुए आप देखने को मिल रहे हैं, मतलब थर्टी टू परसेंट की होल्डिंग उन्हीं के देखने को मिल रही है। सो अगर हम लोग बात करें प्रमोटर की होल्डिंग बहुत ही डिसेंट है, फिफ्टी परसेंट है, कोई भी बदलाव नहीं किया है। फॉरेन निवेशकों की जितनी होल्डिंग थी उसमें उन्होंने वन पॉइंट सिक्स परसेंट यहाँ पे कम कर दिया है। म्यूचुअल फंड में कोई बदलाव नहीं, इंश्योरेंस पहले भी नहीं थे, अभी भी नहीं है। अदर डीएस की बात करें तो उन्होंने भी अपनी हिस्सेदारी स्लाइटली कम कर दी है। एंड नॉन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर जो कि पहले ज़्यादा ही थे थर्टी सेवन परसेंट, वो अभी thirty eight point three eight percent की होल्डिंग होल्ड करते हुए देखने को मिल रहे हैं। सो अभी तक जितना भी डेटा देख लिया, शेयर होल्डिंग पैटर्न बहुत ही शानदार है। बट सबसे मेन खास बात जो मैं आप लोगों को यहाँ पे वापस फोकस में लाना चाहूँगा कि आप देख सकते हैं स्मॉल कैप वाली कंपनी, छोटा इस कंपनी का कारोबार हम लोग को देखने को मिल रहा है। दोस्तों जैसे मैंने आप लोगों को कहा कि ये कंपनी छोटी ज़रूर है, but one two three four five पाँच बार इस कंपनी ने बोनस दिया है। बट वापस एक स्टार ज़रूर लगाना चाहूँगा कि दो हज़ार एक में इस कंपनी का आखिरी बोनस था, मतलब उसके बाद हम लोग को फिलहाल कोई भी बोनस यहाँ पे इस कंपनी की ओर से देखने को नहीं मिला है। सो सुनने के लिए, बोलने के लिए अच्छा लगता है कि पाँच बार बोनस, बट ये भी बात आप लोगों ने ज़रूर गौर फरमानी चाहिए कि टू थाउजेंड वन से मतलब लगभग उन्नीस बीस साल हो चुके कंपनी की ओर से कोई भी बोनस फिलहाल तो देखने को नहीं मिला है।
दोस्तों कंपनी एक बहुत ही छोटी छोटी फार्मा कंपनी है, बट यहाँ पे रिजर्व्स आप देख सकते हो 125 करोड़, 142 करोड़, 156 करोड़। सो कंपनी के रिजर्व्स कंसिस्टेंटली ऊपर जा रहे हैं, ये एक अच्छी बात है। सबसे खास बात, टोटल डेप्थ आप लोग देख लेना जीरो, कंपनी के ऊपर कोई भी कर्जा यहाँ पे नहीं है। जैसे मैंने आप लोगों को कहा था कि जो पुरानी बैलेंस शीट है उसमें अगर कंपनी Debt Free रहेगी बहुत ही शुरुआत से तीन चार या फिर पाँच साल से, तो ये डेटा यहाँ पे दिखाते ही नहीं। अभी यहाँ पे डेटा देखने को मिल रहा है, सो यहाँ पे मैं स्क्रॉल करके दिखाऊंगा, ये देख लेना। मतलब चार साल पहले इस कंपनी के ऊपर दो करोड़ ढाई करोड़ का कर्जा था, इसीलिए ये डेटा यहाँ पे देखने को मिल रहा है, वरना यहाँ पे वो डेटा कवर करते ही नहीं है। सो एनीवेज हम लोग आगे आ जाते हैं, इसमें कोई ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। कैश एंड बैंक बैलेंस की बात करें तो कंपनी के पास अभी की बात करें तो फिलहाल 36 करोड़ के आसपास कैश एंड बैंक बैलेंस देखने को मिल रहा है। सो इतनी छोटी कंपनी के लिए, स्मॉल कैप कंपनी के लिए साढ़े छः करोड़ के आसपास जिसका नेट प्रॉफिट है, उसके लिए सारी चीज़ें हम लोग को ठीक ठाक ही देखने को मिल रही है। जैसे मैंने आप लोगों को कहा कि इस कंपनी के ब्रांड शायद से आप लोगों ने यूज़ किए होंगे, तो चलिए आ जाते इस कंपनी के ऊपर। एंड इस कंपनी का नाम है दोस्तों Amrutanjan health care limited. Yes दोस्तों, अमृतांजन, आप लोगों ने अमृतांजन बाम का भी नाम यहाँ पे ज़रूर सुना होगा। एंड वही एक ऐसा प्रोडक्ट है जो कि बहुत ज़्यादा पॉपुलर है। सो ये कंपनी अगर आप देखोगे तो साढ़े चार सौ रुपये के आसपास है। मैं वापस कहना चाहूँगा, प्लीज़ ब्लाइंडली निवेश नहीं करना है, ये सारी चीज़ें मैं बोल रहा हूँ उसको ध्यान से सुनना है। अगर हम लोग कंपनी के पैरामीटर्स की बात करें, अभी फार्मा कंपनी मतलब तेज़ी तो देखना बनता ही है। सो यहाँ पे हम लोग चार्ट पैटर्न देख लेते हैं कि कंपनी में तेज़ी कब कब थी। यहाँ पे फिलहाल एक दिन का चार्ट पैटर्न डेढ़ परसेंट डाउन का देखने को मिल रहा है। सो सबसे पहले एक महीने का चार्ट पैटर्न हम लोगों ने सिलेक्ट किया। सो एक महीने में तो फिलहाल अच्छा बाउंस बैक तो देखने को मिल रहा है। छः महीने का चार्ट पैटर्न पॉजिटिव ही नजर आ रहा है। एक साल का चार्ट पैटर्न देख लेते हैं तो वो भी हरा देखने को मिल रहा है। पाँच साल का चार्ट पैटर्न तो वो भी हरा है। सबसे बड़ी बात देख लेना दोस्तों कि कंपनी साइडवेज में बहुत ज़्यादा चल रही है। मतलब पाँच साल में भी अगर आप लोग देखोगे जंप तो ज़रूर है, ये देख लेना जंप है, बट बहुत ही बड़ी जंप नहीं है। मतलब मैं अगर आपको रिटर्न्स भी दिखा दूँ कंपनी के तो वन वन सेवन परसेंट के रिटर्न्स ज़रूर हम लोग को देखने को मिल रहे हैं, बट एक साइडवेज पैटर्न हम लोग को देखने को मिल रहा है। सो कंपनी दो सौ तेरह पे चल रही थी, पंद्रह पे, अभी फिलहाल चल रही है फोर सिक्सटी के आसपास। तो रिटर्न्स तो अच्छे कंपनी ने दिए। अगर हम लोग मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की बात करें तो वो भी आप देख सकते हो, अच्छा खासा चार्ट पैटर्न हम लोग को यहाँ पे अप ट्रेंड वाला ही देखने को मिल रहा है। बट यहाँ पे जो अप ट्रेंड है वो इस तरीके का अप ट्रेंड नहीं है, हम लोग को साइड वाला अप ट्रेंड यहाँ पे देखने को मिल रहा है। मतलब कंपनी स्लो बहुत चलती है, ये इससे तो हम लोग को ज़रूर समझ में आ चुका है। उसी के साथ साथ आप देख सकते हैं यहाँ पे बीच में कंपनी ने बहुत ज़्यादा समय गुजारा एक साइडवेज पैटर्न में। मतलब लगभग अगर मैं बात करूँ दो हज़ार पंद्रह से लेके दो हज़ार बीस तक ही, मतलब पाँच साल कंपनी ऑलमोस्ट साइडवेज पैटर्न में ही चल रही थी, जो अभी जाके हम लोग को ऊपर यहाँ पे कोविड के पीरियड में भागते हुए देखने को मिल रही है। सो बहुत सारे लोग चाहते थे कि एक ऐसा स्मॉल कैप हमारे सामने लिया जाए जो कि एक फार्मा सेक्टर से जुड़ा हुआ है, Debt Free है, तो इसीलिए आपकी रिक्वेस्ट के ऊपर ये स्टॉक मैं आपके सामने लेके आ चुका हूँ। सो अमृतांजन ये कंपनी पाँच बार बोनस भी दिया है इस कंपनी ने। अगर एनएसई के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाते इसका 52 वीक हाई देखे तो ट्रिपल फाइव पे हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रहा है, जो कि फेब मंथ ने बनाया था। लो की बात करें तो ढाई सौ रुपये का लो ट्वेंटी थर्ड मार्च, जब पूरे स्टॉक मार्केट के लिए एक ब्लैक डे था, हम लोग ऐसे बोल सकते हैं, इतना नीचे आया था।
तभी बनाया था। 38% की डिलीवरीज फिलहाल देखने को मिल रही है। शेयर होल्डिंग पैटर्न ऑलरेडी देख लिया, 50% के शेयर प्रमोटर के पास है, कोई भी शेयर गिरवी नहीं रखा है। एंड इनके प्रोडक्ट्स की बात करें तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ये इनका लोगो है। एंड आप देख सकते हैं कंपनी 1893 वाली कंपनी है, मतलब 1800 के ज़माने से ये कंपनी है। मतलब अगर आपको लगता है ये कोई नई कंपनी है तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, कंपनी बहुत पुरानी है। एंड ये इनके बहुत सारे ब्रांड्स आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं, अलग-अलग है। बट सबसे खास बात अगर कोई चीज़ है इस कंपनी से रिलेटेड तो अगर आप नीचे स्क्रॉल डाउन करोगे तो आप लोगों को ये प्रोडक्ट ज़रूर देखने को मिलेगा जिसका नाम है अमृतांजन स्ट्रॉन्ग जो बाम रहता है, आप लोगों ने ज़रूर इसके बारे में सुना होगा। सो यही वो कंपनी है दोस्तों जो कि आप लोग रिकमेंड कर रहे थे, जिस तरीके से मतलब आप रिकमेंड मतलब आपका जो कमेंट था कि ऐसी कंपनी सामने लाई जाए, उसके बाद आप लोग यहाँ पे विचार कर सकते हैं। अभी आ जाते हैं वीडियो क्लोज करते वक्त कि सर आपको क्या लगता है इस कंपनी के बारे में। देखिए कंपनी है अप ट्रेंड में, इसमें कोई शक की गुंजाइश नहीं है, बट ये कंपनी बहुत ज़्यादा पेशेंट टेस्ट करने वाली कंपनी है, राइट। एंड पेशेंस टेस्ट करने वाली कंपनी में मैं रहना पसंद करता हूँ, बट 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 ये कंपनी है स्मॉल कैप से जुड़ी हुई है एंड स्मॉल कैप में पेशेंस दिखाना ये बहुत ज़्यादा घातक भी साबित हो सकता है। कंपनी आपको लॉस नहीं देगी, इतना तो हम लोग चार्ट पैटर्न से कह सकते हैं। 1800 के ज़माने से ये कंपनी चल रही है, बट अगर हम लोग बात करें तो इससे भी बढ़िया बढ़िया कंपनी हम लोगों ने यहाँ पे देख ली है। Debt Free ज़रूर है, कंपनी के रिजल्ट भी अच्छे हैं, बट अगर ओवरऑल अगर हम लोग बात यहाँ पे देखें तो ये बहुत ही स्लो कछुआ की चाल चलने वाली कंपनी है। एंड जो स्लो कंपनी चलती है उसमें मुझे नहीं लगता है कि रिटेल निवेशक टिक पाएंगे। जैसे कि मैं आपको बताना चाहूँगा विप्रो, ये कंपनी कितनी शानदार कंपनी है, बट रिटेल निवेशकों ने इसको लॉस में बेच दिया क्योंकि ये बहुत ही स्लो चलती है। सो ओवरऑल कंक्लूजन मेरा यही रहेगा कि कंपनी आपको लॉस नहीं देगी, प्रॉफिट ज़रूर देगी, बट आप में दम होना चाहिए इतना होल्ड करने का। बहुत सारे लोग एंटर तो कर लेंगे, बोलेंगे चलो मंडे को खरीद के देख लेते, ट्यूसडे को ये नीचे आएगा 450 और बाद में सवाल पूछना शुरू करेंगे कि क्या हम लोगों ने होल्ड करना चाहिए या नहीं। सो लॉन्ग टर्म वालों के लिए ये कंपनी ज़रूर देखने को मिल रही है, बट इतनी भी पावरफुल नहीं है जितने हम लोगों ने बाकी फार्मा कंपनीज को ज़रूर देखा है। सो साढ़े चार सौ रुपये के आसपास स्मॉल कैप वाला शेयर है, डेढ़ मतलब बहुत ही कम इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन एक प्रॉफिट है। सो एक रिटेल इन्वेस्टर के लिए ऐसे कंपनी में पेशेंस दिखाना मुझे तो बहुत ही ज़्यादा मुश्किल यहाँ पे लग रहा है। अगर आप चाहो तो ज़रूर जा सकते हो कंपनी के लिए, Debt Free ज़रूर है, बट ये बात सोच लेना कि ये कंपनी कितनी स्लो चलती है। तो ये अगर आप में दम है इतना होल्ड करने का तो आप इस कंपनी के बारे में विचार कर सकते हो। अगर मैं बात करूँ बाकी फार्मा कंपनी से तो यस, उसका ये कंपैरिजन फिलहाल तो इतना स्ट्रांगली तो नहीं कर सकती, बट जिस तरीके से परफॉर्मेंस यहाँ पे दे रही है स्मॉल कैप में आपको ऐसे ही मिलेगा। मैं इससे पहले भी बता चुका हूँ कि लार्ज कैप है एंड स्मॉल कैप है, तो लार्ज कैप में जिस तरीके का परफॉर्मेंस मिलेगा वो तो आउटस्टैंडिंग रहेगा। मतलब ये आप कह सकते हैं कि टाटा की जैगवार गाड़ी, तो उसका परफॉर्मेंस वैसा रहेगा, उसका प्राइस भी वैसा है। स्मॉल कैप की बात करें तो उसका परफॉर्मेंस वैसे रहेगा क्योंकि प्राइस वैसा है कि जैसे कि नैनो जैसी गाड़ी। सो अगर आप लोग स्मॉल कैप में जा रहे हो एंड ये एक्सपेक्ट करो कि मुझे लार्ज कैप जैसे फीचर्स मिले कि रिस्क फ्री हो, बिंदास चले, अच्छे रिटर्न्स मिले, तो ये पॉसिबिलिटी बहुत ही कम है। सो ओवरऑल कंक्लूजन यही बताना चाहूँगा कि रिटेल निवेशकों ने इस कंपनी में एंटर करने से पहले ज़रूर सोच लेना चाहिए। कंपनी प्रॉफिट ज़रूर देगी बट बहुत ही स्लो, मतलब हम कह सकते हैं आईटीसी, विप्रो, एल एन टी जैसी कंपनी कैसे लो चलती है वैसी ही यह कंपनी है। सो फाइनल डिसीजन मैं आप ही के ऊपर छोड़ूंगा। अगर आपको इस कंपनी के बारे में अगर और कुछ जानना है तो आप ज़रूर इसके बारे में जान सकते हो। एंड वापस कहना चाहूँगा, प्लीज़ अपना डिसीजन खुद ले लेना, इस वीडियो को देख के कोई भी डिसीजन मत ले लेना। अपने financial advisor रहेंगे उसके साथ एटलीस्ट एक बार कंसल्ट कर लेना एंड उसके बाद आप चाहो तो डिसीजन ले सकते हो। So that's it, thank you very much दोस्तों। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना, तो उनको भी ये सारी बातें पता चल जाएगी। So that's it, thank you very much दोस्तों। We will be meeting in our next video. तब तक के लिए बाय बाय।